हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं शिवम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanXp में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर से कंप्यूटर के टॉप 25 क्वेश्चंस कवर करेंगे। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए जिसमें और लोग भी इस वीडियो में जुड़ जाएं। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या आप सीधे टेलीग्राम ऐप पे जॉब एक्सपी सर्च करके हमारे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा प्लीज़। दोस्तों वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि इसका बेनिफिट और लोगों को मिले। दोस्तों प्लीज़, और जो है आप SSC class शाम आठ बजे, ntpc की बारह बजे ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस होते हैं। SSC में हम टॉपिक वाइज जो है कवर करा रहे हैं। अगर आपको जीके कंप्यूटर में किसी भी में टॉपिक में प्रॉब्लम है, ठीक है, मैं ट्रिपल सी और ओ लेवल की बात नहीं कर रहा हूँ, वो सर देखते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको कंप्यूटर में किसी टॉपिक पे प्रॉब्लम है, ठीक है, जैसे कि इंटरनेट बैंकिंग, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट, ऐसे कुछ भी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं जो आपको डिस्कस करने हैं तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसके लिए आपके लिए वीडियो लाएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो बस लाइक कर दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। तो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स आपका पहला क्वेश्चन है कि इंटरनेट बैंकिंग का अर्थ है। तो फ्रेंड्स आपको इसमें इंटरनेट बैंकिंग का अर्थ बताना है क्या है। आपके ऑप्शंस हैं नेट पर बैंकों की बैठक, नेट प्रैक्टिस, इंटरनेट के जरिए बैंकिंग या विदेशों के साथ संव्यवहार, या ये सभी। तो फ्रेंड्स काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है और बताइए फ्रेंड्स कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि इंटरनेट बैंकिंग का क्या अर्थ होता है। यस, अगर आपने चुना है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी यानी कि इंटरनेट बैंकिंग के जरिए बैंकिंग, सॉरी इंटरनेट के जरिए बैंकिंग, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। इंटरनेट के जरिए बैंकिंग करना ये कहलाता है इंटरनेट बैंकिंग। जैसे आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम ऐसे जो यूज़ करते हैं यूपीआई, ठीक है, उसी हम बोलते हैं इंटरनेट बैंकिंग, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कनेक्टिविटी का उदाहरण कौन सा है। तो दोस्तों internet, floppy disk, power card या डेटा है। तो इनमें से बताना है आपको कि कनेक्टिविटी का उदाहरण कौन सा है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए यानी कि इंटरनेट, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। जो इंटरनेट है ये एक कनेक्टिविटी का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, इंटरनेट, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। मेरे प्यारे दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि थोड़ा जूम कर देता हूँ, यस आई थिंक अब क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि ईमेल भेजते समय डैश की लाइन संदेश की विषय वस्तु के बारे में बता देती है। तो दोस्तों जब हम ईमेल किसी को भेजते हैं यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मेल, तो जो है इस समय कौन सी ऐसी लाइन होती है जो संदेश की विषय वस्तु के बारे में बता देती है। आपके ऑप्शन हैं टू, सब्जेक्ट, कंटेंट, सी सी या इनमें से कोई नहीं।
तो फ्रेंड्स ये होता है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हमको ये बता देता है ईमेल में कि किसके जो है ये किसके कंपोनेंट में क्या है, ठीक है, जो है आपकी आपकी फाइल में क्या है। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर होगा। सीसी का फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट होता है, कार्बन कॉपी, ठीक है, याद रखिएगा। दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि डैश ऐसे डिवाइसेस हैं जिनका प्रयोग टेलीकम्युनिकेशन लाइनों पर डाटा ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स ऐसी कौन सी डिवाइसेस हैं जिनका प्रयोग टेलीकम्युनिकेशन लाइनों पर डाटा को ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है? आपके ऑप्शन हैं drives, drive page, drive waves, modem या प्लेटफॉर्म। तो बताइए फ्रेंड्स कि ऐसे कौन से डिवाइसेस हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्लेटफॉर्म, तो बिल्कुल सॉरी ऑप्शन नंबर बी होता है ये जो है ड्राइव वेब, ठीक है। जो जो ड्राइव बेस होते हैं ये ऐसे डिवाइसेस होते हैं जिनका प्रयोग टेली कम्युनिकेशन लाइनों पर डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि अनसॉलिसिटेड ईमेल को क्या कहते हैं। फ्रेंड्स आपको बताना है कि अनसॉलिसिटेड ईमेल को क्या कहते हैं, न्यूज़ ग्रुप, न्यूज़ नेट, बैकबोन या फ्लेमिंग या स्पैम। तो फ्रेंड्स अनसॉलिसिटेड यानी कि अनवांटेड जो ईमेल्स होते हैं इनको हम कहते हैं स्पैम, ठीक है। ऑप्शन नंबर ई आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, घुमा के कई बार पूछते हैं स्पैम से संबंधित, ठीक है, याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि डैश का प्रयोग करते हुए वेब वेब पेज का कोड लिखा जाता है। तो किसका प्रयोग करते हुए वेब पेज का कोड लिखते हैं? आपके ऑप्शंस हैं fifth generation language, WinZip, Perl या हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज या यूआरएल। तो किसका प्रयोग करते हुए वेब पेज का कोड लिखा जाता है? तो फ्रेंड्स ये होता है एच टी एम एल यानी कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, इसका प्रयोग करके वेब पेज पर कोड लिखते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न। तो साथियों आपका अगला प्रश्न है कि सॉरी छोटे एप्लीकेशन प्रोग्राम जो वेब पर चलते हैं और यह सुनिश्चित करते हैं कि फॉर्म ठीक से पूरा हो गया है या एनिमेशन प्रोवाइड करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो ऐसे छोटे छोटे प्रोग्राम्स कौन होते हैं जो कि वेब पर चलते हैं और ये कंफर्म करते हैं कि फॉर्म ठीक से पूरा हुआ है या नहीं, तो उन्हें क्या कहते हैं? ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स इन्हें बोलते हैं फ्लैश, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये फ्लैश प्रोग्राम्स होते हैं, इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि एक पॉइंटर डैश पर पोजीशन किया जाता है तब इसका आकार हाथ जैसा होता है। तो फ्रेंड देखिए जब जो पॉइंटर वाला जो कर्सर होता है, ठीक है, जो पॉइंटर होता है तो वो जो है किस पर पोजीशन करते हैं तो उसका आकार हाथ के जैसा हो जाता है। कभी कभी देखेंगे कि उसका जो एरो की जगह उस हैंड में वो कन्वर्ट हो जाता है, तो वो किस पोजीशन पर होता है? ऑप्शन है grammar error, hyperlink, screen tip, spelling error या फॉर्मेटिंग एरर। तो अच्छा क्वेश्चन है, बताइए।
तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जब वो हाइपर लिंक पर होता है तब इसका आकार जो है हाथ के जैसे हो जाता है। किस पोजीशन पर? Hyper link. Option number B is the right answer. ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों ये आपका अच्छा क्वेश्चन है कि अगर आपको किसी से ईमेल प्राप्त होता है जिसे आप नहीं जानते हैं तो आप क्या करेंगे? तो फिर बताइए, अगर आपको किसी ऐसी व्यक्ति से ईमेल प्राप्त होता है जिसे आप जानते ही नहीं हैं, ऐसी व्यक्ति संस्था, तो ऐसे में आप क्या करेंगे? सीधे पुलिस के पास जाएंगे, बिना खोले इसे मिटा देना चाहिए, खोल कर उन्हें ही जानते हैं बताते हुए उसका उत्तर देना चाहिए, यस मतलब आप उन्हें नहीं जानते हैं, उत्तर देकर व्यक्तिगत जानकारी मांगनी चाहिए, उत्तर देकर बताइए कि उनसे संपर्क बनाए रखना है। बताइए क्या कंडीशन होगी अब इस समय। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको किसी ऐसे ईमेल जो है ऐसी चीज़ से ईमेल प्राप्त होता है जिसको आप जानते नहीं हैं तो आप उसको बिना खोले मिटा दीजिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बिना खोले इससे मिटा देना चाहिए। ठीक है, ये मत करने लग जाना आप लोग, खोल कर उन्हें बताइए कि हम आपको भैया हम आपको नहीं जानते हैं। ठीक है, बिना खोले मिटा दीजिए। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न कि भारत की पहली राजनीतिक पार्टी का नाम बताएं जिसने इंटरनेट पर अपना वेबसाइट बनाया। तो अच्छा, ऐसा कौन सी वेब, अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। तो ऐसी कौन सी राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टी थी जिसने इंटरनेट पर अपनी वेबसाइट बनाई थी, पहली वेबसाइट? तो फ्रेंड्स ये थी बीजेपी। ऑप्शन नंबर ए आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, भारतीय जनता पार्टी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई है? अच्छा क्वेश्चन है करंट का। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स कि भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई है? सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बिहार या उत्तर प्रदेश? तो फ्रेंड्स ये है सिक्किम। ठीक है, याद रखिएगा, सिक्किम ने टेलीफोन इंटरनेट पर जो है इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई है। ऑप्शन नंबर ई आपका इसमें सही होगा। दोस्तों अब अगला काफ़ी सिंपल सा प्रश्न है, प्रश्न है कि एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों इसको आप लोग क्लास फिफ्थ से पढ़ते आ रहे होंगे, फिफ्थ से या फोर्थ से ही को पढ़ रहे हो कि हम सबको पता है कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है इंटरनेट का फुल फॉर्म किसमें है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी में, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि इंटरनेट पर निम्नलिखित में किसकी सॉरी इंटरनेट निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाया जाता है? तो फ्रेंड्स अब आपको बताना है कि इंटरनेट किसके द्वारा चलाया जाता है? I N B, I E T F, inter N I C या वी एस एन एल।
तो फ्रेंड्स देखिए, इंटरनेट इनमें से किसी के द्वारा भी नहीं चलाया जाता, ठीक है। इंटरनेट खुद ही अपने आप में एक बहुत बड़ा नेटवर्क है और ये द्वारा, ये जो है किसी के द्वारा नहीं चलाते हैं, इसमें आपका ऑप्शन नंबर ई सही होगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है कि डैश वह डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्कों को जोड़ता है। तो दोस्तों ऐसी कौन सी डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्क्स को जोड़ता है? आपके ऑप्शन है गेटवे, पाथवे, रोडवे या बस, या तो या एन एस एफ नेट। तो ऐसी कौन सी डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्क्स को जोड़ती है? तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए यानी कि गेटवे, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। गेटवे वह डिवाइस है जो दो या दो से अधिक नेटवर्क्स को जोड़ती है। ऑप्शन नंबर ए आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए। प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। जॉब एक्सपी सर्च कीजिए अपने टेलीग्राम ऐप पे, इसका पीडीएफ आपको वहीं मिलेगा, ठीक है दोस्तों। ये तो लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि डैश एच टी टी पी का उपयोग करती है। तो कौन जो है एच टी टी पी का उपयोग करता है? हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल का, ठीक है। ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि वेब पेज, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। जो वेब पेज है ये एच टी टी पी का यूज़ करता है, ठीक है, hypertext transfer protocol. Clear friends, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू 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 प्रोटोकॉल का डैश प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। फ्रेंड्स जो W W W world wide web है ये किस प्रोटोकॉल का यूज़ करता है? ये आपके ऑप्शंस हैं और बताइए कि अब आपके क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि एच टी टी पी, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। डब्ल्यू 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 जो है ये हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल का यूज़ करता है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि स्पैम निम्नलिखित में से किसे कहते हैं? तो फ्रेंड देखिए मैंने बताया ना कि इसको स्पैम से संबंधित काफ़ी क्वेश्चन डिस्कस होते हैं। तो फ्रेंड देखिए जो ये अनलॉसिस्टेड जो है ईमेल्स होते हैं इन्हीं को स्पैम बोलते हैं और ये मैंने भी पिछले क्वेश्चन में भी इसको डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अनसॉलिसिटेड ईमेल्स को स्पैम भी कहते हैं। Option number B is the right answer, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि कोई वेबसाइट एक्सेस करने में सबसे पहले जो पेज या मेन पेज दिखाई देता है उसे क्या कहते हैं? तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर हम किसी वेबसाइट को एक्सेस करते हैं और उस पर जो सबसे पहले पेज खुल के आता है तो उसे क्या कहा जाता है, बताइए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसे कहते हैं होम पेज, ठीक है। Option number B is the right answer, home page, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? दोस्तों ये कुछ कथन दिए गए हुए हैं, तो इनमें से बताइए कि कौन सा कथन सत्य है, बाकी असत्य हैं, बताइए।
तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए, इंटरनेट से जुड़ा कोई कंप्यूटर इंटरनेट से जुड़े बिना अन्य कंप्यूटर से जुड़ा रह सकता है, तो ये कथन सत्य है, बाकी ये सभी गलत है। ठीक है, option number A is the right answer. ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर को इंटरनेट में जोड़ने में मदद करता है। फ्रेंड्स कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में कौन मदद करता है? ब्राउज़र, नेटफिट, विंडोज़ 95 या केबल? बताइए फ्रेंड्स कि कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में कौन मदद करता है। अच्छा क्वेश्चन है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर ए की, यानी कि ब्राउज़र की, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में ब्राउज़र मदद करता है। ऑप्शन नंबर ए आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि ORG का संबंध किस क्षेत्र से है। देखिए फ्रेंड्स जैसे डॉट ओ आर जी लिखते हैं ना, कि फिर डॉट कॉम लिखते हैं, डॉट इन लिखते हैं, तो इन जो है मतलब बताना है कि एक डॉट ओ आर जी का संबंध किससे है? शिक्षा, गैर व्यावसायिक, व्यावसायिक, संगठन या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड देखिए ये जो है डॉट ओ आर जी जिन वेबसाइट से लास्ट में लगा होता है वो होती है संगठन वाली, ऑर्गेनाइजेशन वाली वेबसाइट जैसे। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching दोस्तों। प्लीज़ सभी लोग आप वीडियो को लाइक और शेयर करके जाएं। प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक और शेयर करके जाएं। ठीक है, सब्सक्राइब करना ना भूलें। शाम चार बजे यह क्लास आपको मिलती है। ठीक है, ntpc की बारह बजे और फ्रेंड्स SSC की जरूर ज्वाइन किया करिए, टॉपिक वाइज उसमें कवर होता है, होती है आठ बजे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care friends.